नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको सऊदी अरब के राजा के बारे में बताने जा रहे हैं। सऊदी अरब के राजा हैं सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊदी और आपको बता दें कि वह ऐसी लेविश लाइफ जीते हैं इसे जानने के बाद आप हैरत में पड़ जाएंगे। लाइफ तो छोड़िए, अभी हाल ही में वह इंडोनेशिया गए थे, जिसके लिए उन्होंने 500 लेमोजीन, 1200 होटल के कमरे, 100 बॉडीगार्ड्स और सोने की सीढ़ियों से लेकर न जाने क्या-क्या अपने लिए बुक करवा लिया था। इनके पास इतना पैसा है कि यह जहां जाते हैं वहां पर प्रॉपर्टी किराए पर नहीं, परचेज ही कर लेते हैं। सोने के घरों से लेकर सोने की गाड़ियों तक इनके इतने विलासितापूर्ण जीवन के बारे में जानने के बाद आपको हैरत तो ज़रूर होगी। तेलों के भंडार के मालिक सलमान बिन अब्दुल अजीज सऊद करीबन इक्यासी साल के हैं। उनका जन्म 31 दिसंबर 1935 को हुआ था। उनका पूरा नाम Salman bin Abdul Aziz bin Abdul Rahman bin Faisal bin Turki bin Abdullah bin Mohammed bin Saud है। उनका घर हाउस ऑफ सऊद के नाम से जाना जाता है। उनके पिता का नाम अब्दुल अजीज ऑफ Saudi Arabia था। उनकी मां का नाम हसा बिंत अहमद अल सऊदरी था। वह रियाद के गवर्नर भी रह चुके हैं और अपने शुरुआती दिनों में वह वहीं पर रहा करते थे। वह अपने पिता की 25वीं संतान थे और उन कई भाई और बहन हैं। वह अपने भाई बहनों की तरह ही प्रिंसेस स्कूल में पढ़े हैं और वहीं से उन्होंने अपनी पूरी शिक्षा दीक्षा ली है। आपको बता दें कि 2015 के मुताबिक सलमान बिन अब्दुल अजीज़ के 13 बच्चे हैं और उन्होंने हाल ही में अपने बेटे को प्रिंस घोषित किया है। डेली मेल अखबार के मुताबिक सलमान ने मालदीव के अंदर 3 आइलैंडों को बुक किया था, जिसकी कॉस्ट करीबन 30 मिलियन यूएस डॉलर आई थी और यहाँ पर वह सिर्फ घूमने के लिए गए थे। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वह कितनी रॉयल लाइफ जीते होंगे। हम आशा करते हैं जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपका एक सब्सक्रिप्शन हमारी प्रेरणा बढ़ाता है। धन्यवाद।